What is up guys, back again with another video. और आज की वीडियो में हम बात करेंगे Battleground Mobile India game के अपडेट के बारे में। और यहाँ पे इस वीडियो में मेरे पास बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है आप सबके लिए। लेकिन उससे पहले बता दूं कि लास्ट वीडियो में हमने जैसे बताया था कि आईजीएन की जो रिपोर्ट थी कि डेटा शेयर हो रहा है Battleground Mobile India का यूज़र्स का चाइना के सर्वर्स के साथ, तो उसके बारे में जो अब फाइनली ऑफिशियली स्टेटमेंट आ गई है KRAFTON कंपनी की तरफ से, तो उसको आप पढ़ सकते हैं। नीचे में मैंने लिंक दिया हुआ है, उस पर आप जाकर आर्टिकल पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं बता देता हूं कि उसमें क्या क्या एडमिट किया है KRAFTON ने। तो स्टेटमेंट में पब्लिकली उन्हें पहले से पता था कि ये जो डेटा शेयरिंग के बारे में फुल्ली अवेयरनेस थी उन्हें इस डेटा शेयरिंग के बारे में, लेकिन उन्होंने इस पोस्ट में ये डाला है कि वो जो ये अर्ली एक्सेस था, ये फिक्सेस थे, उनको ये देख रहे हैं और ये जो लॉन्च से, ऑफिशियल लॉन्च से पहले ये सारी शॉर्ट कमिंग्स को कम कर देंगे और हटा देंगे बिल्कुल भी। कोई भी यूज़र्स का डेटा चाइना के सर्वर या फिर जो रिस्ट्रिक्टेड आईपी एड्रेसेस हैं उन पर शेयर नहीं होगा। ये एक पहली ऑफिशियल स्टेटमेंट है KRAFTON कंपनी की तरफ से इस डेटा शेयरिंग के मामले के बारे में। और जैसा कि उन्होंने बताया कि जो लॉन्च से पहले ये सारे शॉर्टकमिंग्स कम कर देंगे और बिल्कुल हटा देंगे सारे सर्वर्स चाइना के, और फुल्ली जो सर्वर्स यूज़ होंगे वो माइक्रोसॉफ्ट के अज्योर के सर्वर्स यूज़ होंगे। तो उससे साफ साफ पता लगता है कि जो बैन होने के चांसेस थे Battleground Mobile India के वो बहुत कम हो गए हैं। लेकिन फिर भी आ, कुछ लीडर्स जो पार्लियामेंट के लीडर्स हैं उन्होंने ये लेटर डाला है गवर्नमेंट के लिए कि आप इसे फिर भी डीप से जांच करें इसकी कि सच में ये ऐसा हो रहा है या फिर नहीं। तो उसके बारे में हम देखेंगे। लेकिन जो यहाँ पे गुड न्यूज़ है कि ऑफिशियली ये अनाउंस हो चुका है कि ये जो गेम होगा लॉन्च के बाद कोई भी डेटा शेयर नहीं होगा चाइना के सर्वर के साथ। तो आपके लिए एक रिलीफ है कि ये गेम आप हमेशा खेल सकते हैं लॉन्च के बाद। ये सिर्फ अर्ली एक्सेस में ये छोटी सी प्रॉब्लम थी और आपको उस सारी स्टोरी के बारे में जानना है तो आप मेरी लास्ट वीडियो को देख सकते हैं। बट इस वीडियो में बस इतना ही। और अगर आपको बाकी अपडेट और कुछ और जानकारी चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अपडेट के साथ। बाय।